Hello दोस्तों, आज हम बनाएंगे कच्चे आलू से डोसा। तो उसके लिए देखिए हमें क्या चाहिए। ये मैंने सूजी ले ली है। तो सूजी बारीक मोटी कैसी भी हो, आप एक बार इसको ग्राइंड ज़रूर कर लेना, इससे कि हमारा डोसा अच्छा क्रिस्पी बनेगा सूजी डालने से। तो ये देखिए मैंने इसको ग्राइंड कर लिया इस तरह से, और बहुत टेस्टी बनते हैं ये। आलू के साथ में बनाओ, टेस्टी भी और क्रिस्पी भी बनते हैं। तो ये देखिए मैंने सूजी अच्छे से पीस ली है इसको बारीक। अब क्या करेंगे, ये मैंने डेढ़ आलू लिए हैं मीडियम आकार के, और इनको छोटे छोटे पीस में करके और इनको भी हम ग्राइंड कर लेंगे। इसमें एक हरी मिर्च डालेंगे और एक टुकड़ा ये अदरक का, और ये थोड़ा सा जीरा डालेंगे, तो इससे बड़ा अच्छा टेस्ट आएगा डोसे में। तो ये देखिए अदरक डाल दी मैंने, मिर्ची डाल दी, जीरा डाल दिया। अब इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएंगे हम इस तरह से, इतना ही मिलाएंगे ताकि ये स्मूथ पेस्ट बन जाए इसका। तो ये देखिए ये भी पिस गया हमारा अच्छे से। अब क्या करेंगे हम, ये सूजी में ही ये मिला देंगे हम। ये कच्चा आलू हमने पीसा है ये, और इसको हम दही के साथ में इसका एक पेस्ट बनाएंगे, दही डालेंगे। तो अगर दही ज़्यादा खट्टा हो तो कम डालना, और खट्टा नहीं हो तो आप इसी इससे इसका बैटर बना सकते हैं। तो ये देखिए मैं चार पाँच चम्मच मैंने दही ले लिया और इसका हम पेस्ट बना लेंगे। अच्छा सा पतला पेस्ट बनाएंगे, जैसे डोसा डोसा का बनाते हैं वैसे ही इसका बनाएंगे हम। इस तरह से मिक्स कर लेंगे, लम्स बिल्कुल नहीं रहने चाहिए इसमें, इस तरह से। अब ये देखिए हमें इस तरह का नहीं चाहिए, हमें इसको और पतला बनाना है, तो इसमें हम पानी मिला देंगे और इस तरह से, और अच्छे से मिक्स करके इसको इस तरह से लम्स वगैरह हों सब हटा देना है इसका। अब इसमें क्या करेंगे, ये मैंने गेहूं का आटा डाला है, तो इसमें थोड़ा गेहूं का आटा डाल देंगे, आधी कटोरी से भी कम में है, तो इसको भी हम मिला देंगे। तो इससे भी बहुत ही अच्छा डोसा बनेगा हमारा। आप गेहूं की जगह बेसन भी डाल सकते हैं, मैदा भी डाल सकते हैं। और इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे, ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना हमें ये। तो ऐसे ही थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको परफेक्ट बना लेते हैं हम। अब ये बिल्कुल सही है, देखिए इस तरह का ही चाहिए हमें, इतना ही पतला होना चाहिए ये। अब इसको हम दस पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं।
अब ये देखिए पंद्रह मिनट बाद अच्छे से फूल के सूजी हमारी एकदम तैयार हो गई। अब डोसा बनाएंगे हम इसके। तो अब देखिए एक तवा लिया हमने, उस पर थोड़ा सा हमने ऑयल डाल के इसको स्प्रेड कर दिया, अच्छे से कपड़े से पोंछ लिया इसको। अब इसमें पानी के छींटे डालेंगे ताकि थोड़ा ठंडा हो जाए, तो इसको भी हम पोंछ लेंगे और अब हम डोसा बनाएंगे। तो आप एक कलछी या एक कटोरी लेके इस तरह से ये बीच सेंटर में डाल के और एक साइड ही घुमाते जाओ बस इसको, बैटर को ऐसे घुमाते जाओ, ये अपने आप ही गोल बन जाता है जित, जितना बड़ा चाहिए आपको। और ऐसा इतनी पतला होगा तो जालीदार भी बनेगा हमारा बैटर, पतला होगा तो। और इस तरह से हमें तेज़ आंच पे ही बनाना है इसको, बस एक साइड में घुमाते जाना। तो देखिए इस तरह से अब ये हमारा डोसा तैयार है। अब इसमें थोड़ा सा हम ऑयल डालेंगे हल्का हल्का साइड में इस तरह से, इससे क्रिस्पी भी बनेगा और एक डोसे में शाइनिंग भी आएगी। ऐसे हम ब्रश की सहायता से हल्का हल्का इस पर लगा देंगे ऑयल। आप जैसे ऑयल नहीं डालना चाहो तो आप ऐसे भी बना सकते हो, बहुत क्रिस्पी बनते हैं ये डोसा। तो इसको अच्छे से सेकना है हमें। ये देखिए साइड में से ये जगह छोड़ दी ना इसने, इस तरह से। अब ये सेक गया हमारा, देखिए। तो ऐसे इस तरह से इसको राउंड कर लेना, नहीं तो ऐसे भी खा सकते हैं। ऐसे राउंड करेंगे तो देखने में भी अच्छा लगता है। तो ये देखिए बिल्कुल क्रिस्पी बन गया ना, बहुत कम ऑयल में बनाया हमने। तो ऐसे ही मैं दूसरा डोसा बना लेती हूँ इसी तरह से, वही प्रोसेस रहेगा। पहले ऑयल लगाएंगे, फिर थोड़ा सा पानी के छींटे मारेंगे, फिर पोंछ के और फिर डोसा बनाएंगे इसको। और डोसे को एक ही सेंटर में मतलब रख के और एक ही साइड में ऐसे करेंगे ना तो इसमें जालीदार और एक डिजाइन सी बन जाएगी, तो वो देखने में बिल्कुल अच्छा लगता है। तो इस तरह से बनाते जाओ और फिर ऐसे ही इसमें ऑयल लगाते जाओ। तो बहुत ही जल्दी बनते हैं ये फटाफट से। ऐसे इसमें आप आलू का वो मसाला बना के वो मसाला डोसा भी बना सकते हो इसको, और वेजिटेबल मिक्स का भी बन जाता है। तो डोसा की फीलिंग तो कई तरह से बनती है। हम नेक्स्ट वीडियो में आपको अगर चाहिए तो मैं बनाऊंगी, बताऊंगी आपको, कमेंट्स करना। और ये देखिए कितना क्रिस्पी बना है हमारा डोसा। तो ऐसे ही हम इसको फोल्ड कर लेते हैं इस तरह से। आपको जितना जैसे इस गोल्डन कलर भी चाहिए इसमें तो गोल्डन भी हो जाएगा, थोड़ा ऑयल ज़्यादा लगा देने का। तो ये देखिए हमारे डोसा तैयार हैं। आप इसको नारियल की चटनी सांभर के साथ आनंद लीजिए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। ज़रूर बनाना और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Bye bye.